Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज मैं आपके साथ सूजी का एक ऐसा नाश्ता शेयर करने जा रही हूँ जो लाइट भी होगा और हेल्दी भी, और ये बहुत ही कम तेल में बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन में लेंगे दो कप पानी और अब डालेंगे हम इसमें वन टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और फ्लेम को हम मीडियम करके पानी में एक बॉईल दिलाएंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक पानी में बॉईल आता है, वीडियो के नीचे जो Subscribe button है उस पर क्लिक कर दें ताकि मेरी न्यू रेसिपीज़ के अपडेट्स आपको मिलती रहें। और अब डालेंगे हम इसमें एक कप सूजी और सूजी को डालते ही हम इसे अच्छे से हिलाएंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने और इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। दो मिनट के बाद ये देखिए सूजी एकदम अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ढककर रखेंगे। पाँच से सात मिनट के लिए हम इसे ढककर रखेंगे। फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। पाँच मिनट के बाद हम कवर हटाएंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसका एक सॉफ्ट डो बनाएंगे। तो मैंने एक प्लेट ली है, इसमें ये मैं डो ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और इसे हमें मसल मसल कर एक सॉफ्ट डो बनाना है। तो हाथों के मैंने ऑयल लगा लिया है जिससे ये आटा जो हाथ के चिपके नहीं। और पाँच मिनट तक हम इसे ऐसे ही मसल कर सॉफ्ट डो बनाएंगे और आटा थोड़ा गर्म ही होना चाहिए तभी इसका डो बन पाएगा। और अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाएंगे रसगुल्ले के साइज की। तो ऐसे ही सारी बॉल्स मैं बना करके तैयार कर लेती हूँ। तो ये तो नाश्ते के लिए बॉल्स सारी बन चुकी है और बाकी का आटा मैं ढक कर रख देती हूँ और बाद में इसकी बॉल्स बनाऊंगी। और अब लिया है मैंने एक स्ट्रेनर, इसमें डालूंगी मैं बॉल्स और इसे हम करेंगे स्टीम। तो कढ़ाई में मैंने पानी डाल दिया है, पानी गर्म हो चुका है और अब ये स्ट्रेनर रख देंगे और पंद्रह मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पर हम कुक होने देंगे स्टीम के अंदर। तो छलनी की जगह स्टीमर भी ले सकते हैं, इडली वाला स्टैंड होता है जो, वो भी ले सकते हैं। तो इसे मैंने ढक दिया है और इसे पंद्रह मिनट तक हम स्टीम में ही कुक होने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए बॉल्स कितनी बड़ी हो गई हैं। इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है।
अब हम लेंगे कढ़ाई में वन टीस्पून ऑयल और जब तक तेल गर्म होता है तब तक मैं आपको कुछ मसाले बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है वन टीस्पून मैंने यहाँ पे चने की दाल ली है, दो मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, हाफ़ टी स्पून उड़द की दाल ली है, वन टीस्पून राई ली है और वन फोर टी स्पून जीरा लिया है और वन फोर टी स्पून ही मेथी दाना लिया है, जो पूरी तरह से ऑप्शनल है। तो तेल गर्म होने के बाद ये सारे मसाले हम डाल देंगे ऑयल में और इन्हें अच्छे से हम सौटे करेंगे एक से दो मिनट के लिए। तो मसालों को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही सौटे करना है ताकि ये सारे मसाले जले नहीं, क्योंकि इन्हीं मसालों का टेस्ट इस नाश्ते में आने वाला है। और अब डालेंगे हम इसमें चार से पाँच कड़ी पत्ते और इसे सौटे करेंगे हम लगातार चलाते हुए। और अब डाला है मैंने इसमें one teaspoon roasted peanut powder और वन टीस्पून डाला है मैंने इसमें कोकोनट पाउडर। और अब डालेंगे हम इसमें नमक, जो आप अपने स्वादानुसार ले सकते हैं, और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब डालेंगे हम इसमें वन टेबलस्पून सांभर पाउडर। ये सांभर पाउडर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इस नाश्ते में। इसे मैंने एक साउथ इंडियन टेस्ट दिया है, तो मैंने इसमें डाला है सांभर पाउडर। आप कोई भी और भी टेस्ट दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। और अब डालेंगे हम इसमें ये बॉल्स, और बॉल्स को हम पाँच मिनट तक इस लगातार चलाते हुए सौटे करेंगे ताकि मसाले की सारी कोटिंग्स बॉल पर आ जाए। मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है, तो आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इसी तरीके से चलाते हुए हम लगातार पाँच मिनट तक सौटे करेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और खाने में भी ये इतने ही टेस्टी है। अब डालेंगे हम इसमें चॉप किया हुआ धनिया पत्ती और दो से चार कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ती की खुशबू इस नाश्ते में बहुत अच्छी आती है। और अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर कर कर रखेंगे ताकि बोल्स में सारे मसालों की खुशबू आ जाए। और ये नाश्ता सर्व करने के लिए तैयार है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने गर्मी में बनने वाला एक लाइट और कम तेल का नाश्ता शेयर किया है। ऐसे ही नाश्ता की रेसिपी मैं शेयर करती रहूँगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो के नीचे जो Subscribe button है उस पर क्लिक करना ना भूलें मेरी और भी रेसिपीज़ देखने के लिए। Thank you for watching.